नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, घोंघे के बारे में आपने कई दिलचस्प बातें सुनी होंगी, पर क्या आपको मालूम है कि घोंघे के दांत कितने होते हैं और यह अपना शिकार कैसे करता है? तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इसी के बारे में दिलचस्प जानकारी देने वाले हैं। घोंघे के बारे में आपने कई दिलचस्प बातें सुनी होंगी, जैसे कि यह कैसे अपने चारों तरफ इतना मजबूत कैल्शियम का कवर विकसित कर लेता है। पर क्या आपको मालूम है कि घोंघे के दांत कितने होते हैं? यह जानकारी आपके लिए चौंकाने वाली हो सकती है। घोंघे में करीब चौदह हज़ार दांत होते हैं, लेकिन ये इंसान या दूसरे जानवरों से अलग होते हैं। विज्ञान की भाषा में इन्हें रेडुला कहते हैं। ये इनका इस्तेमाल सब्जियां और पत्तियां खाने में करते हैं। इसके साथ ही खास अंदाज में शिकार भी करते हैं। चौंकाने वाली बात यह भी है कि इनमें एक ही दांत जीवन भर नहीं बने रहते। इनके दांत यानी रेडुला कई कतारों के रूप में विकसित होते हैं। ये बेहद छोटे और महीन होते हैं। खास बात यह है कि ये समय-समय पर टूटकर अलग हो जाते हैं और इनकी जगह पर नए दांत आ जाते हैं। घोंघे की अलग-अलग प्रजातियों में दांतों का आकार थोड़ा अलग-अलग होता है। संख्या कम और ज़्यादा हो सकती है। जैसे गर्म पानी में पाए जाने वाले घोंघे की प्रजाति कोन स्नेल काफ़ी जहरीली होती है। इस प्रजाति का घोंघा अपने दांतों का इस्तेमाल शिकार को खाने से पहले बेहोश करने में करता है, क्योंकि इसमें जहर होता है। रिपोर्ट कहती है कि घोंघे की कुछ प्रजातियों को केंचुआ खाना पसंद है, वहीं दूसरी प्रजातियां सब्जियां और पत्तियां खाना पसंद करती हैं। अगर सबसे ज़्यादा दांतों वाले जीवों की तुलना की जाएगी तो घोंघे का नाम ज़रूर शामिल किया जाएगा। सांप और बिच्छू दोनों जहरीले होते हैं, लेकिन घोंघा जिसे देखकर डर नहीं लगता, उसका डंक भी काफ़ी खतरनाक हो सकता है। घोंघा यानी स्नेल की त्वचा बहुत मुलायम होती है, लेकिन इसके ऊपर एक कठोर आवरण होता है। घोंघा को जब कभी भी खतरा महसूस होता है, यह अपने मुलायम शरीर को सेल में सिमटा लेता है। आमतौर पर यह इंसानों को नहीं काटते, लेकिन कुछ ऐसे भी घोंघे हैं जो खतरा महसूस होने पर जहरीला डंक मारते हैं। समय रहते यदि इलाज न किया गया तो जानलेवा भी हो सकता है। आमतौर पर घोंघे खतरा होने पर खुद ही अपने आप को कवर कर लेते हैं, लेकिन कई बार यह डंक भी मारते हैं। मछलियों का शिकार करने वाले घोंघे सबसे ज़्यादा जहरीले माने जाते हैं। इस घोंघे के बारे में कहा जाता है कि इसके डंक से मनुष्य के रक्त संचार और मांसपेशियों पर बुरा असर पड़ता है। इसे समुद्री घोंघा कहा जाता है और अब तक इसके काटने से कई लोगों की जान जा चुकी है। यदि मनुष्य को यह डंक मार दे और इलाज न हो तो पैंसठ फीसदी मामलों में यह जानलेवा भी हो सकता है। पानी के जानवरों के बारे में भले ही आपको मगरमच्छ से डर लगे, लेकिन वास्तव में इससे कहीं अधिक इंसान के लिए खतरनाक घोंघा है।
कई बार बच्चे इससे खेलते भी हैं, लेकिन यदि इनका जहरीला डंक लग जाए तो जानलेवा हो सकता है। घोंघा रेंग कर चलता है और रात के वक्त अधिक सक्रिय रहता है। घोंघा के बारे में कहा जाता है कि वह बिना घायल हुए ही चाकू की धार पर भी चल सकता है। घोंघा के पैर में एक ग्रंथि होती है जो द्रव पदार्थ का स्राव करती है। इसकी वजह से घोंघा के लिए नीचे की तरफ फिसलन हो जाती है। इस कारण वह चाकू या इसके जैसे धारदार हथियार पर आसानी से बिना घायल हुए चल सकता है। तो दोस्तों, ये थी घोंघा यानी स्नेल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।